हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study I S N P C S channel के अंदर। और यहाँ पे हम लेके आए हैं आपके लिए इन शॉर्ट बहुत कम समय में ये समझाने के लिए कि अब 2022 के लिए आपको कैसे करनी चाहिए N T A NET J R F की तैयारी। ठीक है, तो अगर आप NET J R F pass करना चाहते हैं, ठीक है, और उसकी स्ट्रैटेजी भी जानना चाहते हैं और सही तरीके से उसकी मेहनत करना चाहते हैं, तो अब आपको बिल्कुल स्ट्रेटाइ-, स्ट्रेटजाइज करके ही तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि 2022 में अभी जो पेपर हुए हैं उन बच्चों को बहुत अच्छे से पता है कि पेपर पैटर्न चेंज हो चुका है। तो चलिए देख लेते हैं, ऐसा कोई नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलने वाला है कि पेपर पैटर्न चेंज हो गया है, बट काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हुई हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि किस तरीके से आप सक्सेस पा सकते हैं और अच्छे से आपकी परसेंटाइल बन सकती है, आपके परसेंटेज बन सकते हैं, किस तरीके से आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि हमारे पास में वीडियो बनाते जाते हैं हम लोग, लेकिन मोटिवेशन हमें इसी से मिलता है। अगर अब एक लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और शेयर करते हैं तो यकीन मानिएगा आपका भी फ़ायदा होता है और दूसरों का भी होता है, क्योंकि शेयरिंग केयरिंग ये मैंने पहले भी वीडियोज़ में बताया है। अगर आप किसी चीज़ को शेयर करते हैं तो आप काफ़ी सारे लोगों की हेल्प कर रहे होते हैं। अगर आप अपने हैंड से इतना भी करते हैं तो बहुत बड़ी बात है। वीडियोस बनाने में, एनालिसिस करने में काफ़ी सारा समय जाता है फ्रेंड्स। मैं रोज़ वीडियोस नहीं डालती हूँ। इमीडिएट किसी चीज़ के ऊपर वीडियो बनाने का ये पर्पज़ होता है कि हमें केवल व्यूज़ नहीं चाहिए, कोई फ़ायदा नहीं है हमें इनसे, ठीक है। यकीन मानिएगा केवल ये हम इसलिए बनाते हैं कि एक अवेयरनेस बनी रहे और अच्छा लगता है हम किसी के लिए कुछ कर पाते हैं। तो I hope guys आप लोगों को वीडियोज़ अच्छे लग रहे होंगे, तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है, तभी ये वीडियो सभी को दिखता है, वरना नहीं दिख पाता है। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं सिलेबस आगे कैसे तैयारी करनी पड़ेगी आपको, किस तरीके से आपका पैटर्न बदला है और आपको कैसे अब मेहनत करनी चाहिए। ठीक है, मैं जानती हूँ काफ़ी सारे बच्चों को ये पता होगा सिलेबस क्या है, लेकिन एक बार ही गो थ्रू कर लेते हैं, जिनको नहीं पता है उन्हें भी पता पड़ जाएगा। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं, हम इसमें देख लेते हैं सिलेबस की तरफ ज़रा। ओके, तो अगर हम देखें सबसे पहले सबसे बड़ी बात करते हैं कि किस तरीके से आपको देखना है यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं जो, जो भी बच्चे न्यू हैं उन्हें बता देती हूँ मैं कि आपका जो पीजी में स्कोर है, पहले तो आपको पीजी क्लियर होना चाहिए इसके लिए पोस्ट ग्रेजुएशन, और उसमें भी आपका 55% स्कोर होना चाहिए, ठीक है, 55 और मोर देन, ठीक है। बाकी जो इसके अंदर अदर जो कैटेगरीज इसमें दी हुई हैं आप पढ़ सकते हैं, ये देख लीजिए, ठीक है। सिंपली आप साइट पे भी जाएंगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा, तो इसके लिए आपको 50%, ठीक है। अदर के लिए क्या रहेगा, जिसमें कि आपके कौन-कौन आ रहे हैं, ओबीसी हैं, ठीक है, एससी हैं, और ओबीसी कौन से आपके नॉन क्रीमी लेयर वाले हैं, एसटी हैं, पर्सन विद डिसेबिलिटी, जो डिसेबिलिटी वाले जो हैं पीडब्ल्यूडी वाले, ठीक है, कैंडिडेट्स, उनके 50% मार्क्स विदाउट राउंडिंग ऑफ, ठीक है। तो इस तरीके से रहेगा आपका। इसके साथ में अगर आप देखें और कौन-कौन कर सकते हैं, तो जो कैंडिडेट्स अपीयर होना चाहते हैं या तो उनका पीजी हो जाना चाहिए, ठीक है, will be appearing qualifying masters degree final year, ठीक है। अगर आप फाइनल ईयर में हैं तो भी आप कर सकते हैं, बट अगर आप क्लियर कर लेते हैं उस, उस ड्यूरेशन में, अगर आपने नेट या जेआरएफ क्लियर कर लिया तो गाइज आप लोगों को वेट करना पड़ेगा, ठीक है। जब आप पास हो जाएंगे उसके बाद ही फिर आप एलिजिबल होते हैं।
ओके, तो ये रिस्क आपको लेना पड़ेगा उसमें। उसके बाद है 50% marks case of non creamy OBC, SC, ST, PWD, ठीक है, तो ये सारा कुछ इनके लिए रहेगा पूरा, इनकी परसेंटाइल यही रहेंगी। नेक्स्ट देख लेते हैं हम एज लिमिट की। अगर मैं बात करूँ तो एज लिमिट का सबसे बड़ा मैटर रहता है। तो एज में देखिए, इसमें जो एज है, मैं 22 के अकॉर्डिंग ही बता रही हूँ आपको, ठीक है। तो इसमें आपका रहने वाला है कितना कर दिया गया है, 31 ईयर्स, ठीक है। 31 ईयर जो है वो काउंट होगा कब का, अक्टूबर 1 2022, ठीक है, 31 JRF के लिए, ठीक है। तो ये काउंट होगा आपका अक्टूबर 1 2022 में। और इसके अंदर आपको जो जिनको मतलब इसके अंदर एलिजिबिलिटी में आपको देखें, अगर एज लिमिट में रिलैक्सेशन मिल रहा है अप टू 5 इयर्स का, तो वो किस किस को मिल रहा है? एक तो OBC, NC, SC, ST and PWD categories, trans, transgenders and women applicants, जो फीमेल्स हैं, लड़कियां हैं, ठीक है, उनके लिए क्या होगा, relaxation up to 5 years, यानी कि 31 प्लस 5 करें तो ये आपका 36 हो जाएगा। ओके, तो मतलब देख लीजिएगा आप, ये बताना मेरा पर्पज़ नहीं था, लेकिन मैं एक गो थ्रू कर दे रही हूँ इसमें, ठीक है। इसके साथ में और किसको मिल सकता है, जो कैंडिडेट है रिसर्च एक्सपीरियंस वाले, उनको भी एज रिलैक्सेशन इसमें मिल जाएगा। एज रिलैक्सेशन की अगर बात करें तो आप अगर चाहते हैं तो इस कॉलम को और ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। जिनका एज मतलब रिसर्च एक्सपीरियंस है, ठीक है, उन्हें भी इसमें प्रोवाइड किया जाएगा equivalent to the years periods and to the research in the respective subject, ठीक है। जितना ईयर उन्होंने इसके अंदर दिया होगा पीजी और ग्रेजुएशन में, ठीक है, रिसर्च में, उस ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग ही इन्हें रिलैक्सेशन मिलेगा। Relaxation to researchers can be of up to 5 years, इससे ज़्यादा नहीं हो सकते। आप कोई कहे कि 6 टू 7 ईयर्स मेरा रिसर्च का वो चल रहा है तो उसमें नहीं मिल पाएगा, ठीक है। अप टू 5 ईयर्स ही होगा, 5 ईयर्स से मैक्स किसी को भी नहीं दे रहे हैं ये लोग, ठीक है। रिलैक्सेशन JRF के लिए ही बात हो रही है, बाकी आपका NET में कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। और जिनके पास में LLM की डिग्री है, ठीक है, उनके लिए जो रिलैक्सेशन अवेलेबल है वो 3 ईयर्स का है ओनली, ठीक है, LLM वालों के लिए। Candidates who has served in the armed forces will be provided with the benefit of relaxation up to 5 years, ठीक है। तो उन, उनके लिए जो मिल रहा है वो 5 इयर्स का मिल रहा है गाइज, ओके, उससे ज़्यादा किसी के लिए नहीं है। इसके बाद बात करें तो काफ़ी मैं इसके ऊपर बता चुकी हूँ। अब हम इसके ऊपर देख लेते हैं नेक्स्ट हमें देखना था सिलेबस, ठीक है। अब कैसे करनी है आपको तैयारी, ओके। मैथ्स जो सबसे बड़ी मैटर करता है, अभी प्रिपरेशन के लिए आपको बहुत ज़रूरी है कि आप सारी चीज़ों को ठीक तरीके से समझ लें। देखिए मैं आपको सिलेबस बताती हूँ, मेन पर्पज़ मेरा वीडियो बनाने का यही था। जैसे कि हम बात करें टीचिंग की, ठीक है, this is your teaching aptitude, ठीक है। सबसे ज़्यादा पोटेंशियल डाल करके आप इसके एफर्ट्स करिएगा और इसको आपको गाइस किसके संग में पढ़ना है आप ध्यान रखिएगा। आईसीटी, आईसीटी बहुत स्टूडेंट्स छोड़ते हैं, प्लीज़ दोस्तों ध्यान से सुन लो। अगर आप आईसीटी पैरेलल तैयारी नहीं कर रहे हो या टी-, टीचिंग एप्टीट्यूड को केवल, केवल, केवल आप एक डेफिनेशन के वे में ही रटते जा रहे हो तो अब उसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, ठीक है। यानी कि किसी चीज़ की ओनली मीनिंग देखते जाना, जैसे इसमें लर्निंग कैरेक्टरिस्टिक्स है, है ना, ये है।
टीचिंग सपोर्ट सिस्टम है, इवेल्युएशन है, तो सभी को आपको उसके 360 डिग्री एंगल में पढ़ना है, ठीक है। उसके साइड बाय साइड उसके बारे में सब कुछ पढ़ते जाना है, ओके। और अगर कोई टॉपिक जो है जो अभी करंट में चल रहा हो, ठीक है, करंट में चल रहा हो, टी-, देखिए टीचिंग से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें चलती रहती हैं, तो आप न्यूज़ से भी अपडेटेड रहा करिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि नहीं हमें तो नेट देना है तो हम करंट अफेयर नहीं देखेंगे या हम करंट की कोई न्यूज़ नहीं देखेंगे, तो ऐसा मत करिए। अपने आसपास की चीज़ों पर ध्यान दीजिए, क्योंकि बहुत सारी जैसे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, ठीक है, कई चीज़ें चेंज होती रहती हैं जिसमें टीचर के ऊपर स्टूडेंट के ऊपर दोनों पे पैरेलल इफेक्ट पड़ रहा होता है, तो उससे रिलेटेड भी कई सारे क्वेश्चन रिलेट करके बन जाते हैं। तो इस तरीके से आपको देखना पड़ेगा। बाकी आप रिसर्च में देखें तो रिसर्च आपका कोर एरिया है, आपको पढ़ना ही पढ़ना है क्योंकि ये आगे भी आपको काम देगा, ठीक है। तो रिसर्च के अंदर अगर हम देखें तो रिसर्च हो गया, मेथड्स ऑफ रिसर्च हो गया, ठीक है। अभी जैसे क्वेश्चन देखे जाए, ठीक है, इंपॉर्टेंट बता दूं तो स्टेप्स ऑफ रिसर्च बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। राइटिंग पैटर्न के ऊपर भी काफ़ी, और देखिए आईसीटी फिर यहाँ पे आ गया, फिर मैं बोलूँगी यहाँ पे आईसीटी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कंप्यूटर एंड आईसीटी पैरेलल आपको लेके चलना है, आप छोड़ नहीं सकते हो इसको। अगर अब आपने ये छोड़ दिया तो 2022 में आपका नेट और जेआरएफ तो कैसे भी नहीं हो सकता, यकीन मानिएगा। कॉम्प्रिहेंशन, अच्छा आप एक बात बताइए, जब आपको मालूम है कि डी आई और कॉम्प्रिहेंशन, ठीक है, इन दोनों के आपके फाइव फाइव क्वेश्चन डेफिनेटली आने वाले हैं, जबकि बाकी की यूनिट के हमें नहीं पता है फाइव आएंगे या थ्री आएंगे या फोर आएंगे, कम ज़्यादा हो जाते हैं, बट इसके तो डैम श्योर है। तो टेन मार्क्स के लिए आप मेहनत क्यों नहीं करते हो? अभी फर्स्ट डे से मेहनत करो, ठीक है। Previous year P Y Q S के सेट लो और उसमें से कॉम्प्रीहेंशन और डी आई के सभी क्वेश्चन सॉल्व करो और ईजी वाले सॉल्व करो, ठीक है। वैसे मैं भी स्टार्ट कर दूंगी, इजी क्वेश्चन सॉल्व करना है, ये ध्यान से सुन लीजिएगा डेली आपको, ठीक है। या ऐसा कर लीजिए, एक दिन डी आई सॉल्व करिए और एक दिन आप कॉम्प्रिहेंशन सॉल्व करिए, ठीक है। ये अभी से करिए गाइज, वेट मत करिए कि फॉर्म आएगा उसके बाद में करेंगे। कम्युनिकेशन के अंदर अगर हम देखें तो कम्युनिकेशन के जो, अ, मेन जो रहता है कम्युनिकेशन में वो करंट रिलेटेड रहता है ये भी, ठीक है। इसमें भी आप करंट को लेके चलिए साथ में। बाकी आपका देखिए इफेक्टिव कम्युनिकेशन के ऊपर और बैरियर्स के ऊपर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है इसके, ठीक है। बाकी मैंने ये नहीं कहा कि आप इनको छोड़ दीजिए, पढ़ना तो आपको इन्हें भी पड़ेगा। अगर आपका बेसिक्स क्लियर नहीं है तो आप इन्हें भी पढ़िए, ठीक है। मैं दोनों के लिए बता रही हूँ, जो नई से तैयारी कर रहे हैं और जो पहले से कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट बताती जा रही हूँ, पढ़ना तो पूरा ही पड़ेगा। और आप मैथमेटिक का भी आप ध्यान देके चलिए, ऐसा मत करिए क्योंकि मार्क्स आपको गेन करने हैं, लूज नहीं करने हैं कहीं भी, ठीक है। तो यहाँ पे रीजनिंग जो है ना बहुत इजी लेवल की होती है, आप डेली प्रैक्टिस करो, नंबर सीरीज़ है, कोर्स रिलेशंस है, ठीक है, मैथमेटिकल एप्टीट्यूड है, बहुत ईजी है। अगर आप डेली इनकी प्रैक्टिस कर रहे हैं ना तो मैं बता सकती हूँ आपको कि आपको कहीं प्रॉब्लम नहीं आएगी। प्रॉब्लम वहाँ आती है जब आप एग्जाम से कुछ दिन पहले, एक महीने पहले तैयारी शुरू करते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं करिए, आप अभी से तैयारी करिए जिससे कि आप उस समय रिवीजन मोड में हो, ठीक है। इसके बाद में हम देख लेते हैं आपका लॉजिकल रीजनिंग।
लॉजिकल रीजनिंग अगर देखते हैं तो लॉजिकल रीजनिंग में आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे अभी क्वेश्चन जो थे वो अलग एंगल से पूछे गए थे। एक तो आपका इंडियन लॉजिक, ठीक है, प्रमाणाज, ये सब, अनुमाना, ये सब आपके ऐसे कोर पॉइंट है जो आपको आने ही आने चाहिए, ठीक है। इसके बाद में आप इसमें छोड़ तो कुछ भी नहीं सकते हैं। डिडक्टिव इंडक्टिव रीजनिंग इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वेन डायग्राम है, एनालॉजीज है, है ना, स्ट्रक्चर ऑफ आर्ग्यूमेंट है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि आप कंप्यूटर, करंट की जितनी न्यूज़ है और इसके अलावा आपका जो आईसीटी वाला है, ये तीन चीज़ें आपको पैरेलल लेके चलनी है हर किसी के साथ में। इनके यूजेस इनके साथ पैरेलल टच करवा लेते हैं और उससे रिलेटेड क्वेश्चन बना के पूछते हैं। अगर आपको सपोज ये अनुमाना आता है, ठीक है, तो अनुमाना से आईसीटी को रिलेट नहीं कर पाएंगे, बट हो सकता है अनुमाना से रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन पूछ लेंगे, वो प्रैक्टिकल होगा जो कि, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन को प्रैक्टिकल करके पूछा जा रहा है। वेन डायग्राम है, वेन डायग्राम की खुद से प्रैक्टिस करिए, पी वाई क्यू एस से प्रैक्टिस करिए और मॉक से प्रैक्टिस करिए, because इससे भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन बनाने की नए नए तरीके से कोशिश की जा रही है, ठीक है। बाकी आपका इंडियन लॉजिक में तो वही आने वाला है, उसमें इतना प्रैक्टिकल क्वेश्चन ये लोग नहीं दे पाए हैं, लेकिन फिर भी आपको प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी। इसके बाद में डी आई का मैंने बता ही दिया, डेली एक क्वेश्चन करिए या फिर एक दिन स्किप करके क्वेश्चन करिए। डेली प्रैक्टिस करेंगे तभी आपका टाइम जो है वो अच्छा बन जाएगा और फिर आपको एग्जाम टाइम में प्रॉब्लम नहीं आएगी टाइम की, ठीक है। इसके बाद में देखिए आईसीटी, आईसीटी तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको काफ़ी सारे मतलब उसके संग में टच कर रहे हैं, जैसे रिसर्च, रिसर्च से में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन है, टीचिंग में भी पूछे जा रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि इसकी इंपॉर्टेंस कितनी बढ़ गई। एक तो खुद ही ये एक इतना बड़ा टॉपिक है और उसके बाद में इसे दूसरे टॉपिक्स के संग में रिलेट कर रहे हैं, तो को रिलेट करके क्वेश्चन पूछ रहे हैं। और फिर बहुत सारी चीज़ें होती रहती है, जैसे एक क्वेश्चन आपको बताऊँ मैं, जैसे एक क्वेश्चन पहले आया था आईओटी, इस वाले एग्जाम से पहले वाले एग्जाम में आया था आईओटी, और अभी भी ये एग्जाम में देखा गया, ठीक है, जबकि इसका मीनिंग था इंटरनेट ऑफ थिंग्स। ये क्यों आया था गाइस वो बता दूं, करंट रिलेटेड टॉपिक है और इसका मतलब होता है कि कोई भी जो गैजेट्स है ना आजकल, वो क्या करे जा सकते हैं, लिंक करे जा सकते हैं to another device through the net, ठीक है, इंटरनेट। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये करंट का भी टॉपिक हो गया और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप पढ़ाने जाएंगे, आप प्रोफेसर बनेंगे, तो आपको कम से कम एटलीस्ट इतना तो पता होना चाहिए कितनी सारी डिवाइसेस एक दूसरे से कनेक्ट की जा सकती हैं। तो इस तरीके से ये आपका इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाएगा, ओके। और इसके अलावा अगर हम देखें तो पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, क्योंकि बहुत सारी पैंडेमिक सिचुएशंस हो रही हैं, है ना। तो इसे देखते हुए सरकार क्या चाहेगी, सरकार या आप भी अगर हो तो आप क्या चाहोगे, आप अवेयरनेस चाहोगे पब्लिक में, तो पब्लिक में अवेयरनेस के लिए आप क्या करोगे, उसे सिलेबस में ला दोगे, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे अगर देखा जाए तो करंट से ही रिलेटेड बता रही हूँ मैं, ठीक है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप करंट पढ़ो, मेरे कहने का मतलब है आपके जो टॉपिक्स हैं एटलीस्ट उन्हें तो गो थ्रू करो कि देखिए जैसे डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, ठीक है, इधर अभी जो आया था उसमें आया था आपके मिशंस पूछ लिए गए थे, है ना, क्लाइमेट चेंज के ऊपर कितने मिशंस हैं। ओके, तो इस तरीके से क्वेश्चंस आ जाते हैं और उन क्वेश्चंस को आपको तभी नॉलेज होगा जब आपने पढ़ा हुआ होगा। ह्यूमन एनवायरनमेंट इंटरेक्शन, खैर मैं इसमें इंपॉर्टेंट बता देती हूँ आपको, है ना, जैसे कि एनवायरनमेंट से डेवलपमेंट से रिलेटेड जो न्यूज़ आपकी करंट में आ रही होंगी वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए पढ़ना, उन्हें तो आपको छोड़ना ही नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा आपके S D G and M D G बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रिन्यूएबल एनर्जीज वगैरह है वो सारी बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, and hazard and disasters, ठीक है। और कोई एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन लॉ अगर चेंज हुआ है या फिर उसके बारे में कोई अपडेट आई है करंट से रिलेटेड, तो वो सारे आपको बहुत अच्छे से देख के जाना है। तो ये मान के चलिएगा आप करंट न्यूज़ आपके लिए बहुत काम की हो गई है। पहले ऐसा नहीं होता था, बट अभी बहुत ज़्यादा पेपर में देखा गया जो जो हो रहा है सिनेरियो इस समय उसके ऊपर ही क्वेश्चंस बनाए गए थे। हायर एजुकेशन देखिए, आप पहले वाले टॉपिक्स को बहुत अच्छे से करिए तब जाके आप यहाँ पे आइएगा। ये सबसे लास्ट में ही आप रेडी करना, because मैं इसलिए बोल रही हूँ कि इससे ये बहुत वास्ट है, ठीक है, ये एक वास्ट है टॉपिक। इस टॉपिक के अंदर आपको कैसी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी उसमें आपको कोई डैम श्योरिटी नहीं है कि वो आएगा या नहीं आएगा। फाइव क्वेश्चन भी आते हैं या थ्री भी आते हैं, ज़्यादातर इसके क्वेश्चन भी करंट से रिलेट करके ही आते हैं, ठीक है। तो मेरे बताने का पर्पज़ केवल इतना था, अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप ये सोच के करिए कि अब आप 2022 के लिए कर रहे हैं, पहले वाला पैटर्न अब नहीं चलेगा कि आपने उठाए टॉपिक्स और उन्हीं टॉपिक को कर लिया। अब आपको करंट में क्या हो रहा है उसके अकॉर्डिंग भी आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें अगर हम देखें तो एक तो इंस्टीट्यूशंस वाला पार्ट इसका इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। इसके बाद में आपका oriental conventional and non conventional, okay. और इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो पॉलिसीज़, गवर्नेंस एंड एडमिनिस्ट्रेशंस, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख सकते हैं, लेकिन आपको पहले इसका बेसिक पढ़ना ही पड़ेगा। बेसिक पढ़ने के बाद में ही आप इंपॉर्टेंट समझ पाओगे। मेरे कहने का मतलब केवल इतना ही था कि आप फॉर्म का वेट ना करें, अभी से प्रैक्टिस करें और क्वेश्चन सेट लगाते रहें। क्वेश्चंस को करंट में जो टॉपिक्स चल रहे हैं उसके साथ में रिलेट करें और मॉक टेस्ट जितने हो सके उतने ज़्यादा दें, ठीक है। मॉक टेस्ट फ्री वाले हो तो फ्री वाले ले लीजिए, पेड वाले ले सकते हैं अगर तो पेड वाले ले लीजिए, लेकिन डेली बेसिस पे आप कम से कम कम से कम टेन क्वेश्चन ज़रूर करें। और डी आई और कॉम्प्रीहेंशन, ठीक है, डी आई एंड कॉम्प्रीहेंशन दोनों की प्रैक्टिस लगाएँ, ठीक है, तभी आपका जो नेक्स्ट जो एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है, ट्वेंटी टू में, फिर बता रही हूँ बहुत जल्दी फॉर्म आएँगे, फिर पैनिक होगा। फॉर्म आने से पहले आप रेडी कर लो, बहुत अच्छा रहेगा, आपकी परसेंटेज अच्छी बन जाएगी और अपने सब्जेक्ट को भी आप इसी तरीके से रेडी कर सकते हो, ठीक है गाइज। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि मैं क्या बताना चाह रही थी, आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। सिलेबस के बारे में ये बताना चाह रही थी कि आपको तैयारी कैसे करनी है, पहले की तरह से आप तैयारी नहीं कर सकते हो, अब पैटर्न चेंज हो जाएगा और क्वेश्चन टिपिकल आएंगे, ठीक है। सभी लोग जानते हैं पेपर पैटर्न कैसा आया था, और जो लोग नई फ्रेश तैयारी करने जा रहे हैं उनके लिए ये वीडियो पहले से बना दी गई है। ठीक है गाइस, तो अगर वीडियो पसंद आई है लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा और हमारे साथ में बने रहिएगा सटीक जानकारी के लिए, सही जानकारी के लिए और मोटिवेशन के लिए भी। ठीक है गाइस।